पिशली लंबे वक्त से चर्चा का विशय बनी हुई गुलर का फूल्म फिल्म ने आखिरकार अंतराश्टी स्तर पर अपनी पहचान बना ली है और खिताब भी जीत लिया है जीहां आपको बता दें कि बार्सी लोना के अंतराश्टी फिल्म फैस्टिवल में इस फिल्म को ब अफदिभाशा को भी एक नई पैचान मिल गई है अफदिभाशा को भी अंतराश्टी स्तर पर काफी पसंद किया गया है रिकोगनेश किया जा रहा है और वो पहले जो लोग अंदर कॉंप्लेक्स एक इंग्लिश को लेके था या खड़ी बोली को लेके था अब वो धीरे दीरे सभाग से कम हो रहा है तो अब रिजिनल लैंग्विजिस इतनी भी हैं उन लैंग्विजिन को उनका समुचित स्था है और इसके जो डायक्टर है वो है धीरेच भटनागर और इस फिल्म को जो बनाने का उदेश बेसिकली जो है वो यह है क्योंकि यह जो जो आंशलिक भाशा है अवद की उसके अंदर एक बहुत मशूर कहावत है कि गूलर का फूल जो है यदि किसी को मिल जाएगा तो उसस जो जाए मनचाही चीज़ प्राप्त कर सकता है यह एक मित है लेकिन यह बहुत पॉप्लर मित है तो इसके उपर बेस करके इसलिए कहानी को लिखा है सुधी मिश्र जी ने और इस कहानी का उदेश यह है कि आशा चाहे वो कारण से हो या कभी-कभी अकारण हो इनलोजकल भ समय से निकल कर और एक अच्छे जगे पर पहुंच सकते हैं सब के सब जो इसके जो एक्टर हैं वो यहाँ लकनों कही हैं लोग हैं और इस फिल्म को सबसे इसकी विशेश बात यह है कि जब यह फिल्म बन रही थी तो यह शौटेस पॉस्बल टाइम और शौटेस पॉस्ब बजट में फिल्म मनाई गई है और भी जो भारत की रिजिनल भाषा हैं उनको भी इससे प्रेणा मिलती है कि वो भी अगर फिल्म अच्छा संदेश देती है कहानी अच्छा संदेश देती है और डियक्टर्स को अच्छे तरीके से उसको परदे पर दिखा सकते हैं तो हम यकीनन यह पल तेशवासियो के लिए गर्व का है लखनो से अंजली सिंग राजपूत की रिपोर्ट न्यूज 18